नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं बात करूँगा एक दिग्गज फार्मास्यूटिकल कंपनीज के बारे में। देखिए, फार्मास्यूटिकल्स पूरा के पूरा कंपनी में नहीं कहूँगा, थोड़ा सा जितने सारे लैब्स होते हैं, मतलब जितने सारे आप देखेंगे तो फार्मास्यूटिकल के जितने सारे इंग्रेडिएंट होते हैं तो उसी को बनाने वाला कंपनी से है। तो कंपनी हाल ही में देखा जाए तो पिछले साल में 2021 में ही इसका आईपीओ आया था और कंपनी एकदम नया है। और इस नया कंपनी के ऊपर बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया, सर कि इस कंपनी के ऊपर क्या अभी अभी से निवेश करना स्टार्ट कर दूं, क्या इस कंपनी का फ्यूचर क्या है, उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल्स के बात करिए। तो चलो उसी के बारे में आज बात करूंगा, तो वीडियो को पूरा देखिए। और हाँ, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपको daily basis stock market information और अपडेट चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। और एक चीज़, आप डेली बेसिस इंटरडे लेवल में काम करते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, जाकर आप निफ्टी बैंक निफ्टी में ज्वाइन हो सकते हैं, स्टॉक ऑप्शन में भी ज्वाइन हो सकते हैं, फ्यूचर ऑप्शन फ्यूचर में भी ज्वाइन हो सकते हैं। तो हर सारे के सारे लिंक नीचे मिल जाएगा। और अभी तक आपने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो आप एंजल मतलब वन के माध्यम से डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले मैं कंपनी के इंफॉर्मेशन के ऊपर जाना चाहूँगा। तो सबसे पहले मैं कंपनी के वेबसाइट विजिट करना चाहूँगा। तो कंपनी के वेबसाइट से आपको पूरा डिटेल्स क्लियर हो जाएगा, कंपनी कौन सा फील्ड में काम करता है। देखिए, कंपनी का नाम जो है वो आप पहले देख चुके हैं, सुप्रिया लाइफ साइंस लिमिटेड। तो सुप्रिया लाइफ साइंस जो लिमिटेड है वो देखा जाए तो फार्मास्यूटिकल का इंग्रेडिएंट बनाते हैं। अब देखिए कौन सा कौन सा डिपार्टमेंट में कंपनी काम करते हैं। अब देखिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट में तो कंपनी के ज़्यादातर रिसर्च एंड डेवलपमेंट मतलब जितने सारे फार्मास्यूटिकल के जो इंग्रेडिएंट होते हैं, मान के चलिए कोई भी आपको टैबलेट्स बनाना होते हैं तो उस टैबलेट्स का जो आ, मतलब जो जो अलग-अलग प्रोडक्ट लगते हैं तो उस इंग्रेडिएंट्स को इस कंपनी बनाते हैं। तो दूसरी देखिए कंपनी आपको यहाँ पे देखिए रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कंपनी काम करते हैं। कंपनी का रिसर्च सेंटर बहुत स्ट्रांग है। कंपनी के टोटली जो प्रोडक्ट है आप देख सकते हैं एंटी यहाँ पे देखिए हिस्टोमोनिक हिस्टोमोनिया जो है, और यहाँ पे देखिए एनालॉजीज और एंटी पायरोटिक्स के ऊपर भी है, एंटी एनालॉजिक के ऊपर भी है, और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए विटामिन्स के ऊपर भी है, और बहुत सारे अलग-अलग यहाँ पे प्रोडक्ट के ऊपर कंपनी काम करते हैं। तो कंपनी का जो डिटेल्स है वो आपके सामने ही है, और कंपनी के जितने सारे क्लाइंट्स हैं वो भी आप देख सकते हैं। तो सिर्फ कंपनी इंडिया बेसिस नहीं और वर्ल्ड बेसिस भी काम करते हैं। तो चलो उसके बारे में भी बात कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये जो कंपनी है सुप्रिया लाइफ साइंस कंपनी, वो देखा जाए तो टोटली मैन्युफैक्चरिंग करते हैं जो एक्चुअली फार्मास्यूटिकल के इंग्रेडिएंट्स। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए A P I A P I S मतलब।
एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स के ऊपर काम करते हैं। तो कंपनी के जो ज़्यादातर एंटी प्रोडक्ट के ऊपर भी काम करते हैं और कंपनी का जो बिजनेस है वो कितना दूर तक फैला हुआ है वो आपको सबसे पहले देखना है। कंपनी देखिए इंटरनेशनल जो सेगमेंट है, जो फुटप्रिंट है, उसके हिसाब से 77.5% रेवेन्यू जनरेट होते हैं इंटरनेशनल लेवल से और बाकी परसेंटेज इंडिया से होते हैं। तो और एक चीज़, कंपनी जियोग्राफिकली कौन सा कौन सा कंट्री से कितना रेवेन्यू जनरेट करते हैं वो भी आपको देखना चाहिए। देखिए लैटिन एंड साउथ अमेरिका जहाँ से 19.2%, यूरोप से 17.4%, एशिया से देखा जाए तो एशिया एंड से जो कंट्रीज है उनमें से अदर देन इंडिया चाइना है, कंबोडिया है, तो उनमें से 19% टोटली रेवेन्यू आते हैं। इंडिया से कंपनी का 22.5% रेवेन्यू जनरेट होते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए चाइना एंड कंबोडिया से 9.8% का टोटल रेवेन्यू जनरेट होता है। नॉर्थ अमेरिका से 4.8%, मतलब इसका जियोग्राफिकली जो कंपनी का बिजनेस है वो बहुत फैला हुआ है। देखिए आपको एक चीज़ ज़रूर इस बात को सोचना चाहिए। देखिए मान के चलिए आप, आप बिजनेस भी करते हैं तो आपके पास कस्टमर्स ज़रूर है, तो आप मान के चलिए एक कस्टमर से 1 लाख कमाते हैं हर मंथ। कोई भी एक एग्जांपल मैं ले लेता हूँ, एक कस्टमर से आप 1 लाख कमाते हैं, तो ये आप सोच रहे हैं कि एक कस्टमर से ही मेरा काम हो रहा है, तो एक गलत है। बिजनेस स्ट्रेटजी बताता है कि आपके पास 10 कस्टमर होना चाहिए और 10 कस्टमर आपको दस हज़ार रुपया करके भी दे तो आपको 1 लाख रुपया हो जाएगा। तो आपका फ़ायदा कौन सा है आप देखेंगे तो मुझे इतना मतलब ज़्यादा काम नहीं करना पड़ेगा, एक कस्टमर के ऊपर काम करूँ तो मुझे पैसा मिल जाएगा। देखिए टोटली रॉन्ग प्रोसीड्योर है। तो क्योंकि आपको मान के चलिए एक कस्टमर आपके पास से माल लेना बंद कर देगा तो आप तो बिजनेस पूरा के पूरा बंद हो जाएगा। तो 10 कस्टमर से अगर आपको आपके 7 कस्टमर भी आपके पास से माल लेते हैं तो आपको करीबन करीबन 70,000 का प्रॉफिट होगा। तो ये सबसे बिजनेसमैन का स्ट्रेटजीज है। तो इस स्ट्रेटजीज को आपको स्टॉक मार्केट के ऊपर भी अप्लाई करना होगा, क्योंकि देखिए स्टॉक मार्केट एक बिजनेस है। बहुत सारे दोस्त इस स्टॉक मार्केट में आते हैं और इसको अच्छे से समझते नहीं और स्टॉक में निवेश कर देते हैं और उसको लॉसेस हो जाता है और उसके बाद स्टॉक मार्केट को वो अ, मत सट्टेबाजी और गैम्बलिंग करके निकल जाते हैं। तो मेरे हिसाब से आप बिजनेस स्ट्रेटजीज के हिसाब से सोचिए तभी आपको फ़ायदा मिलेगा। तो मैं इस बात को क्यों आपको बताया, उसका जो मेन कारण है, कंपनी देखिए जियोग्राफिकली बहुत सारे कंट्रीज़ के साथ जुड़े हुए हैं और इसका परसेंटेज देख लीजिए, हर कंट्रीज़ के साथ ठीक-ठाक ही परसेंटेज यहाँ पे बिजनेस कर रहे हैं। इसका मतलब कोई भी कंट्रीज अगर बैन कर देते हैं इस प्रोडक्ट को, उसको कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। थोड़ा सा इम्पैक्ट तो पड़ेगा मगर उतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं देखने को मिलेगा। तो यही मैं बता रहा हूँ कि कंपनी का बिजनेस मॉडल बहुत शानदार है। तो कंपनी के बाकी पैरामीटर भी आप देख लीजिए, कंपनी का यहाँ पे पूरा का पूरा डेटा आप देख सकते हैं। इस डिटेल्स को आप स्कैनर के वेबसाइट के ऊपर भी जाकर देख सकते हैं। तो कंपनी के जो बाकी डिटेल्स है, मैं एक, एक डिस्क्लेमर जरूर देना चाहूँगा। कंपनी एक देखा जाए तो एक स्मॉल कैप टाइप कंपनी है, साढ़े तीन हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, एक छोटा कंपनी है। तो देखिए आपको मैं एक चीज़, अ, यहाँ पे और एक क्लियर कर दे-, देना चाहूँगा।
आप विजय केडिया जी को भी जानते हैं, जिन्होंने ज़्यादातर स्टॉक मार्केट में पैसा कमाया। उन्होंने, उनका कहना है कि small cap and mid cap company, ये दोनों कंपनी आपको करोड़पति बना देगा जल्द से जल्द और रोडपति भी बना देगा जल्द से जल्द। तो आप रिस्क मैनेजमेंट कर सकते हैं, आप एनालिसिस ठीक ठाक कर सकते हैं, तो आप जल्द से जल्द पैसा चाहते हैं तो इस दोनों सेक्टर के ऊपर फोकस रखिए। ठीक है, मैं आपको ये नहीं ये नहीं कह रहा हूँ कि कल जाके आप स्टॉक मतलब small cap mid cap type के कंपनी के ऊपर भी निवेश कर दीजिए। देखिए, आप रिस्क लेना चाहते हैं, आप रिस्की गेम खेलना जानते हैं, तब आप इस टाइप कंपनी के ऊपर रिस्क लेना, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये जो कंपनी है स्मॉल कैप है, रिस्की है, मगर आपको पैसा देने के लिए तैयार भी है। तो आप किस तरीके से इस कंपनी के ऊपर पॉजिटिव है वो आपको जरूर सोचना चाहिए। देखिए कंपनी का जो return of equity, return of capital employed कितना शानदार दिखेगा, आप देख लीजिए सिक्सटी सिक्सटी परसेंट कितना शानदार तगड़ा return of capital and return of equities है। तो पी रेशियो देखिए 28.3 है, मतलब इसका इंडस्ट्रीज पी रेशियो 27.7 है, उसके हिसाब से इसका पी रेशियो ज़्यादा देखने को मिला। डेप्थ ऑफ इक्विटी के बारे में बात करूँ तो 0.26% का डेप्थ है, मतलब इसका जो डेप्थ है वो देखा जाए तो ना के बराबर है, क्योंकि देखिए कंपनी का एनुअल इनकम जो है वो 124 करोड़ का और कंपनी का डेप्थ है 70 करोड़ का। इसका मतलब आप इसका डेप्थ जो है वो टोटली धीरे धीरे कम देखने को मिल रहा है। तो आप इस कंपनी को डेप्थ फ्री भी बोल सकते हैं, क्योंकि इसका हाथ में कैश भी है 32 करोड़ का। अर्निंग पर शेयर भी देखिए 16-17 रुपीज़ तक अर्निंग कंपनी कर रहा है, कोई ख़राब नहीं है। और कंपनी का देखिए इन्वेंटरी डे जो 206 डेज लग रहा है, कंपनी के हाथ में पैसा आ रहा है 69 डेज में, और वर्किंग कैपिटल जो डेज है वो 92.8 है। तो इसका मतलब हर पैरामीटर यहाँ पे कुछ पॉजिटिव है, कुछ नेगेटिव भी है। और यहाँ पे कंपनी देखिए फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं और उनमें से देखिए कंपनी 8 नंबर रैंकिंग में थी। एक्चुअली 8 नंबर रैंकिंग में नहीं है और भी बहुत नीचे होगा, क्योंकि इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से कंपनी बहुत नीचे होगा। अभी देख लेते हैं कंपनी का क्वार्टर बेसिस रिजल्ट। तो क्वार्टर बेसिस रिजल्ट जो है वो करीबन करीबन आप देखेंगे तो कंपनी देखिए क्वार्टर बेसिस रिजल्ट को अच्छा खासा मेंटेन किया। अभी देखना है साल भर की रिजल्ट। देखिए साल भर में कंपनी, साल भर की बात करूँ तो 2017 से कंपनी जो प्रॉफिट रेशियो दिखा रहा है 6 करोड़ का प्रॉफिट था, और 18 में 9 करोड़ का प्रॉफिट था, 19 में 39 करोड़ का प्रॉफिट था, 2020 में 73 करोड़ का प्रॉफिट था और 2021 में 124 करोड़ का प्रॉफिट। इसका मतलब क्या है, कंपनी हर क्वार्टर में हर साल में खुद का प्रॉफिट ग्रोथ कर रहा है। यही सबसे पॉजिटिव सिंबल आपको देखना है। जो कंपनी हर टाइम में प्रॉफिट ग्रोथ कर रहा है उस कंपनी के ऊपर बना रहना चाहिए। क्योंकि देखिए मैं ट्राइडेंट के ऊपर जब वीडियो बना कर दिया था आपको, तब उसका प्राइस रेंज 7 से 10 रुपया था। तो आज ट्राइडेंट आप देख सकते हैं कितना बन रहा है, 53, 55 के ऊपर है। इसका मतलब आप समझ लीजिए जो कंपनी स्ट्रांग होगा वो आज नहीं तो कल भागेगा ही भागेगा। तो आपको इस तरीके से कुछ सोचना होगा। तो देखिए कंपनी का सेल्स ग्रोथ पॉजिटिव, प्रॉफिट ग्रोथ तो शानदार, रिटर्न ऑफ इक्विटी भी शानदार। तो इतना सारे पॉजिटिव होने के बाद भी आप चार्ट पैटर्न देखेंगे तो आपको ऑब्वियसली करीबन करीबन ओवरऑल नाइन साढ़े नौ दस परसेंट तक लॉसेस देखने को मिलेगा। तो मैं जरूर कहूँगा आप इस कंपनी के ऊपर फोकस रखिए, क्योंकि इन्वेस्टर भी देखिए यहाँ पे इन्वेस्ट करके रखा, एफ I जो है, डी एस जो है सात सात परसेंट का होल्डिंग रखे हैं, पब्लिक जो है वो सोलह परसेंट तक और प्रोमोटर जो है सिक्सटी एट परसेंट तक होल्डिंग रखा है। इसका मतलब इस कंपनी के ऊपर आप थोड़ा सा पोटेंशियल दिख सकते हैं। इसका चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी जब स्टार्ट हुआ था, आईपीओ जब आया था, उसके बाद रॉकेट की तरह भागे थे। मैं इस कंपनी के बारे में आईपीओ आपको बताया था कि इस कंपनी अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ आपको दे सकते हैं। उसके बाद देखिए तेजी जो था वो गिरावट में शामिल हो गया और उसके बाद एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बीच में ही काम कर रहा है। तो यहाँ पे एक सपोर्ट जोन है और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन है, तो इस दोनों सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ऊपर काम कर रहा है। अभी देखना है कौन सा लेवल को ब्रेक करता है और कौन सा लेवल ब्रेक करने के बाद किस किस लेवल तक जा सकते हैं। तो मेरे कहने का मतलब है आप इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं तो आप होल्ड करिए और मतलब जरूर आप होल्ड करने से पहले एक बार स्टडी जरूर कर लेना और उसके बाद होल्ड करना। और जो नया निवेशक निवेश करना चाहते हैं तो ऑब्वियसली इस कंपनी के ऊपर आप फोकस रख सकते हैं। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।